असलामोलेकुम वीवर्स वेलकम टू मेरा जाइका बाइना ही आई होब कि आप सब खेरेत से होंगे और अलहमदुलिल्ला मैं बिल्कुल चीक हूं आज मैं आप से शेर करने वाली हूं रॉब बनाना करी इसका टेस्ट बिल्कुल फिश करी जैसा होता है तो मैंने छे बनाना और इसको मैं पील कर रही हूं और पील करने के वाद में इसको कट करूंगी और एक बनाना के छे पीसे होंगे तो सबसे पहले में इसको हाफ करूंगी और इसको तीन पीस इस तरीके से करूंगी तो हर एक बनाना में छे पीसे होंगे और सारे बनाना को इस तरीके से में कट कर लूँगी पील करके इस तरीके से और ये दूसरा बनाना ये सारे रो बनाना मैंने कट कर लिए पील करके और अब मैं एक मसाला रेडी करूंगी यह मैंने दो लस्टन की कलिया ली है जिस मैंने शील लिया है दो इंचे द्रग का टुकड़ा है दो प्याज है टू टीस्पून सरसो है यह पीली सरसो है आप चाहें तो काली सरसो भी ले सकते हैं पेस्ट बना लेंगे मुसको पेस महां है यह आरम वी स्थेक टेस्ट से अट चिली पाऊडर है वन टीस्पून या असमासि किंड़ा इस हैं एक आसठ कोको में सरय आत्षित याज को साळव़ेश थाहां संस्ट प्यांट में थाश्पून हल्दी पाऊडर है और तूटेबल तो मैं कड़ाई में तेल डालूंगी फ्राइ करने के लिए आप एक बर जरूर से इसको बना कर खाये आपको बिल्कुल फिश करी जासा टेस्ट लगेगा और अब एक पीस करके हम इसको फ्राइ कर लेंगे एक बार में जितने भी आ सके इसको हम गोल्डन होने तक फ्राइ करे करेंगे और इसको हम अलट पलट के बढ़िया गोल्डन क्रिस्पी होने तक फ्राइ कर लिंग बहुत जल्दी यह हो जाते हैं फ्राइ ज्यादा टाइम नहीं लगता है इसको और इस आरे बनाना को हम मैं फ्राइ कर लेंगे और यह फ्राइ हो चुके हैं बढ़िया गोल्डन क्रिस्पी हो गया यह इसको निकाल लेते हैं और यह सारे बनाना मेरे फ्राइ हो गया है अब हम इसका करी बनाएंगे तो यह मैं हाफ कप ऑईल में वन टेस्पून मेथी रणा डाल रही हूं और जैसे ही गोल्डन हो जाएगा मेथी दाना जो हमने पेस्ट रेडी किया है उसको डाल देंगे अध्रक लस्चन प्याज और सरसो का पेस्ट जो है इसमें हम एड कर देंगे थोड़ा से पानी में डाल दें खंगाल के और अब हम इसमें डालेंगे स्वाल टू टेस्ट और कि और रहाफ टी इस्पून हल्दी है हिते हैं ब मेंद उसम откры Espoon रेड चिलि पावदे आ कि वन टी सपून जीरा पावडर और और वन टी पून इसमें कर मसाला है कि बहुत अचा से मिक्स करिए इसको और मिक्स करने के बादत इसको हम भूनेंगे जब अधरक लस्चन प्याज और सरसो भून जायेगा आधा इसके बाद हम इसमें टोमाटो प्यूरी एड़ करेंगे मैंने चॉप कर लिया है 4 टोमाटो को मैंने चॉपर में डालके चॉप कर लिया है आप चाहें तो प्यूरी भी बना सकते हैं इसको हम बहुत अच्या से भूनेंगे और इसको हम दो ciao आ Act अब हम इसमें one glass पानी आड़ करेंगे ग्रेवी बनाने के लिए सब्सक्राइब कर मेदेई तो हम इसमें अपने फ्राई बनाना को आड करदेंगे मिक्स कर ले और इसको ढख कर हम पांच मिन्ट लो फ्लेम पर पकाएंगे कुक फॉर फाइब मिनट्स लो फ्लेम और उसके बाद ये बिल्कुल रेडी है सर्फ करने के लिए तो इसे चॉप हरी धन्ये के साथ हम गानिश करेंगे फ्रेश शरदन्या और इसको गानिश करके सर्फ कर लें अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर और कॉमेंट करें अल्ला हाफीज